Hi guys, Sneha Kartik vlogs में आप सबका स्वागत है। जैसे कि आपको पता है कि मेरा pregnancy का 5th मंथ चल रहा है, तो आज मैं Whole Day Routine आपसे शेयर करने वाली हूँ। तो, अ, वैसे तो मैं सुबह छः से सात बजे के बीच में मैं उठ जाती हूँ, मैं इससे जल्दी भी उठ जाती हूँ कभी कभार, तो लेकिन मैं लेट तक नहीं सोती हूँ, ये बात तो है। और उठने के बाद मैं गॉड को thank you बोलती हूँ और उठकर मैं, अ, बिना ब्रश किए हुए गुनगुना पानी एक ग्लास पीती हूँ और, अ, ज़्यादा गर्म नहीं पीती हूँ, गुनगुना पीती हूँ। इससे क्या होता है कि पेट भी साफ़ रहता है और डिहाइड्रेशन भी नहीं होता है। और उसके बाद सुबह मॉर्निंग में मुझे ठंड लगती है, क्योंकि हमारे यहाँ पे चंडीगढ़ में मॉर्निंग में और नाइट में ठंड रहती है, बाकी दिन में गर्मी ही है अभी तो। तो मैं अपना हुडी पहन लेती हूँ जो मेरा फेवरेट हुडी है, और फिर मैं पर्सनल हाइजीन के लिए निकलती हूँ और फिर मैं ब्रश वगैरह कर लेती हूँ। ब्रश वगैरह करने के बाद मैं अपने स्किन केयर पे ध्यान देती हूँ, क्योंकि डॉक्टर ने स्किन केयर के लिए भी बोला हुआ है। तो मैं यहाँ पे मॉइस्चराइज़र लगा लेती हूँ सुबह सुबह। और उसके बाद मैं ड्राई फ्रूट्स लेती हूँ भिगोए हुए, लेकिन आज भिगोना kartik भूल गया था, इसीलिए ड्राई फ्रूट्स में वैसे ही ड्राई ले रही हूँ। इसमें है काजू, किशमिश, बादाम है और, अ, और भी अखरोट वगैरह भी होते हैं, लेकिन आज मेरे पास बस इतना ही था। और ये खाने के बाद मैं जाती हूँ छत पर। छत पर मुझे जाना बहुत पसंद है, क्योंकि सुबह जो फ्रेश हवा होती है उसमें बहुत ऑक्सीजन होता है, जो हमारे लंग्स के लिए बहुत अच्छा होता है और बेबी के हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है। तो साथ के साथ मैं यहाँ पे सैर कर रही हूँ और साथ के साथ हेयर केयर भी कर रही हूँ। जी हाँ, तो यहाँ पे मैं अपने हेयर केयर रूटीन भी फॉलो कर रही हूँ। अ, बीस मिनट सैर मुझे सुबह में करना है और बीस मिनट सैर मुझे रात को करना है। ये डॉक्टर ने मुझे बोला है, एडवाइस किया है कि चालीस मिनट तक आपने करना है। तो मैं सुबह मॉर्निंग में यहाँ पे बीस मिनट सैर करती हूँ। और पहले मैं अपने दो गुत जो मैं बना के रखती हूँ, दो चोटी, उसको खोल के अच्छे से मैं कॉम कर लेती हूँ पहले, और साथ के साथ मैं कॉम भी करती हूँ और <laughs> साथ के साथ मैं सैर भी कर लेती हूँ। तो मॉर्निंग में यहाँ पे अभी ठंड होनी शुरू हो गई है और, अ, मैं अच्छे से अपने हेयर को खोल के अच्छे से अपने हेयर पर मसाज देती हूँ, ताकि, अ, जो फ्रेश हवा है वो भी मेरे हेयर में लगे, क्योंकि इससे भी हेयर हेल्दी होते हैं। और मैं जब थक जाती हूँ तो बीच-बीच में मैं अपने झूले पे बैठ के और अपने हेयर केयर के लिए ट्राई करती हूँ। मैं अपने स्कैल्प को अच्छे से दस मिनट के लिए मसाज देती हूँ। इससे क्या होता है कि स्कैल्प का जो ब्लड फ्लो है वो हाई हो जाता है, जिससे हमारे स्कैल्प में, अ, जो ग्रोथ की प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाती है, बाल जल्दी जल्दी लंबे होते हैं। और अच्छे से मैं रूट से लेकर एंड तक अपने हेयर को अच्छे से कॉम्ब करती हूँ। और जो मैं कॉम्ब कर रही हूँ वो वुडन कॉम्ब है, इससे हेयर फॉल नहीं होता है। और, अ, अच्छे से कॉम्ब करने से फ़ायदा ये होता है कि एक सीबम रिड्यूस होता है हमारे स्कैल्प से, जिससे हमारे हेयर बहुत ही शाइनी और हेल्दी होते हैं और जल्दी जल्दी हमारे बाल लंबे होते हैं। तो इसके बाद मैं छत पर घूम लेती हूँ और जो क्यारी में हमारे कुछ लगा है, जैसे गमले में हरी मिर्च है, साग है, मूली है, सब मम्मी लगा के रखते हैं, फ्लावर्स वगैरह, तो इन सबको मैं देख लेती हूँ अच्छे से, <laughs> चारों तरफ नज़ारे ले लेती हूँ। और क्योंकि पूरे दिन तो मुझे घर में ही रहना होता है, डॉक्टर के पास जब जाना होता है तो ही रूटीन में मैं जा पाती हूँ बाहर, वरना मैं घर में रहती हूँ। और फिर मैं नीचे आ जाती हूँ और मैं, मुझे थोड़ी सी भूख लग रही होती है तो मैं दूध ले लेती हूँ और दूध के साथ मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक लड्डू। और ये कोई ऐसा वैसा लड्डू नहीं है, ये है रागी का लड्डू, देसी घी में बना हुआ, ड्राई फ्रूट्स इसमें बहुत सारा ड्राई फ्रूट्स कूट के डाला हुआ है। तो आप कहोगे तो मैं रेसिपी शेयर करूँगी, या वैसे भी नेक्स्ट टाइम मैं शेयर कर दूँगी रेसिपी। और ये खाने के बाद मैं थोड़ी सी हरी मिर्च तोड़ रही हूँ क्योंकि मुझे बनाना है ब्रेकफास्ट। और ब्रेकफास्ट में मैं यहाँ पे उत्पम बना रही हूँ, दही में सूजी, नमक, मिर्च, प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च, पत्ता गोभी सबको मैंने काट के मिक्स करके और घी में या बटर में सेलो फ्राई कर देती हूँ। और ये मुझे ब्रेकफास्ट में बहुत ही ईजी लगता है बनाना और खाना भी। तो पहले मैं अपने हस्बैंड को, kartik को खिला देती हूँ और फिर उसके बाद मैं खाती हूँ, क्योंकि खाने के बाद अभी हमें बहुत सारा काम निपटाना है। तो मैं kartik से पूछ रही हूँ कि कैसा बना है स्वाद में।
बहुत सही बनाया, एकदम मस्त चटनी।
<laughs> मोर चटनी। तो हस्बैंड जो होते हैं ना, वो सीधी मुंह कभी तारीफ़ नहीं कर सकते हैं। तो kartik कभी भी तारीफ़ नहीं करता कि अच्छी बनी है या नहीं, तो बस ऐसे ही मजाक करते रहते हैं। तो ब्रेकफास्ट करने के बाद मुझे कपड़े धोने हैं और घर का काम भी होता है। जैसे मैं अपने रूम की सफाई करती हूँ, तो आज मैं सफाई नहीं करूँगी क्योंकि एक दिन छोड़ के मैं सफाई करती हूँ। तो आज मुझे अपने कपड़े धोने थे, तो जो मैं मार्केट से नए कपड़े लेकर आई थी उसको भी मैं वॉश कर लेती हूँ, क्योंकि मेरी मम्मी का कहना है कि कई लोग उसको ट्राई करते हैं पहन के, तो हमें ऐसे ही डायरेक्ट यूज़ नहीं करना चाहिए। तो मैं सारे कपड़ों को अच्छे से धो लेती हूँ और तभी यूज़ करती हूँ। तो, अ, कपड़ों को धोने के बाद मैं नहाऊंगी। तो जैसे कि अभी सर्दियाँ आ रही है तो मैं सर्दियों में मॉर्निंग में नहीं नहाती हूँ, मैं अपने काम को निपटाने के बाद ही नौ दस बजे के बाद ही नहाती हूँ, जब धूप निकल जाती है तो, क्योंकि बच्चे को भी सर्दी से बचाना ज़रूरी होता है। तो नहाने के बाद मैं, अ, कुछ धार्मिक किताबें पढ़ती हूँ। डॉक्टर ने मुझे कहा है कि धार्मिक किताबें पढ़नी है और अच्छी अच्छी किताबें पढ़नी है, तो मैं यहाँ पे पवित्र बाइबल पढ़ रही हूँ। तो आपको भी अपने धर्म से रिलेटेड बाइबल है, अ, कुरान है और गीता है, ये सब रीड करना चाहिए। इससे बच्चे का अच्छा ग्रोथ होता है और, अ, बच्चा बहुत इंटेलिजेंट होता है। तो उसके बाद मैं अपने बेबी के साथ थोड़ा सा डांस करती हूँ, एंजॉय करती हूँ कि मेरा बेबी खुश रहे।
तो pregnancy में ज़्यादा डांस वांस करना मना है, इसलिए मैं हल्का फुल्का मूव करती हूँ। इसके बाद मैं थोड़ा सा नारियल पानी ले रही हूँ यहाँ पे, क्योंकि नारियल पानी जैसे बहुत गर्मियाँ थी तो मैं सुबह सुबह ले लेती थी, लेकिन अभी सर्दियाँ आ गई है तो, तो सर्दियों में सुबह सुबह नारियल पानी नहीं लेना चाहिए, इससे सर्दी खांसी जुकाम हो सकता है। और वैसे भी ये पानी इतना ठंडा था कि मेरे कानों में जाके बिल्कुल दर्द करने लग गया। फिर मैं kartik को वही कह रही थी कि मेरे कान में दर्द होने लग गया। फिर मैं अपना नारियल पानी फिनिश करती हूँ और आज तो नारियल पानी में मलाई भी निकली थी, तो मस्त मलाई खाने के बाद पे एप्पल खा रही हूँ। और kartik कह रहा है कि खुद ही खाई जा रही है, मुझे तो खिला भी नहीं रही है, तो इसलिए मेरे को हंसी आ रही है। kartik यहाँ पे उटपटांग उसकी हरकतें शुरू हो गई है और <laughs> मुझे इतनी हंसी आई कि हंसते हंसते मुझे ना खांसी आ गई बहुत ज़ोरों की। तो हम तैयार हो रहे हैं जल्दी जल्दी, क्योंकि हमें डॉक्टर के पास जाना है चेकअप के लिए और देखते हैं डॉक्टर आज क्या बोलने वाली है। तो मैं अच्छे से सज धज के तैयार होके निकल पड़ी हूँ अपने यहाँ पर हॉस्पिटल में और सैर कर रही हूँ, अपने बारी का वेट कर रही हूँ कि मेरा टर्न कब आएगा। तो काफ़ी लंबी भीड़ थी वहाँ पर, तो मेरे को एक जगह बैठना एकदम बोरिंग लगता है, तो मैं घूम रही हूँ। kartik तो बैठ गए थे, मैंने kartik को बोला कि चलो थोड़ा बाहर घूम के आते हैं, इसके हॉस्पिटल के आगे पार्क सा बना हुआ है, लेकिन kartik ने मना कर दिया, कह रहा है नहीं नहीं हमारी बारी आ जाएगी। तो मैं टाइम पास के लिए बार बार वेट मशीन पर जाकर अपना वेट कर रही हूँ, क्योंकि डॉक्टर ने बोला था कि हर महीने डेढ़ से दो किलो वेट बढ़ना ज़रूरी है। तो आ, मैं कभी चप्पल पहन के कभी चप्पल उतार के अपना वेट करके देख रही थी, तो फाइनली वेट मेरा ठीक है।
Sixty two sixty two point कुछ है।
तो 62 पॉइंट कुछ मेरा वेट है और डॉक्टर ने बोला कि मुझे इस मंथ स्कैन करवाना है, जिसको कहते हैं फोर डी और क्या बोलते हैं फाइव डी स्कैन होता है, अल्ट्रासाउंड बोलते हैं उसको, फोर डी अल्ट्रासाउंड बोलते हैं मे बी, हाँ। तो ये करवाना है और मे बी शायद ब्लड टेस्ट भी हो, तो उसकी वजह से डर के मारे मैं पहले ही <laughs> गोलगप्पे खा रही थी कि मैंने सोचा कि अब तो बीमार पड़ना ही है, तो इससे अच्छा खा पी लो, क्योंकि ब्लड टेस्ट होएगा तो मैं दो चार दिन बीमार रहती हूँ और वीकनेस आ जाती है। तो उसके बाद हम घर पे आ गए और मम्मी ने बना के यहाँ पे रखा था दाल पालक, बहुत ही सिंपल, इसमें कोई मसाले वसाले नहीं है क्योंकि मुझे मसाले अच्छे नहीं लग रहे इन दिनों में, इसलिए। तो और यहाँ पे है आंवले की चटनी और ये है सैलेड और चपाती। तो खाने के बाद मैं ऑलरेडी थक चुकी थी, तो उसके बाद मैं यहाँ पर रेस्ट कर लेती हूँ और साथ साथ मैं आप लोगों के कमेंट्स पढ़ती हूँ प्यारे प्यारे, और रिप्लाई भी करती हूँ और फिर मैं एडिटिंग भी करती हूँ कि नई वीडियो मुझे कौन सी बनानी है और जो मैंने ऑलरेडी बना के रखी है pregnancy की, उसे भी मैं एडिट करती हूँ। तो इन दिनों काफ़ी मुश्किल लगता है मुझे क्योंकि धीरे धीरे मतलब वेट जैसे गेन हो रहा है तो काम करने की कैपेसिटी भी बहुत कम हो रही है और जैसे बोलते बोलते सांस फूलना और पैर में सूजन आ जाना और चक्कर थोड़ा सा आ जाना, ये मेरे को रहता है। तो फिर थोड़ा सा रेस्ट करके, क्योंकि डॉक्टर ने बोला है कि दिन में ज़्यादा नहीं सोना है तो मुश्किल से मैं आधा घंटा या एक घंटा सोती हूँ और कभी कभी वो भी नहीं सोती हूँ। तो सो कर उठने के बाद मुझे थोड़ी सी भूख लग जाती है तो यहाँ पे मैं ऑमलेट बना रही हूँ। अगर कभी kartik जल्दी आ जाते हैं तो हम समोसे भी कभी ले आते हैं और कभी कुछ भी मतलब जो kartik को मन करता है खाने को या मेरे को वैसे ज़्यादा मन करता नहीं है, कुछ ज़्यादा अभी क्रेविंग नहीं हो रही है मुझे तो मैं घर का हेल्दी खाना पसंद कर रही हूँ कि बेबी को कोई नुकसान ना हो, क्योंकि एक दिन मैंने मोमोज़ खा लिया था तो उससे मैं बीमार हो गई थी, इसलिए मैंने बाहर का अवॉइड कर रखा है। तो मैं यहाँ पे कॉफ़ी बना रही हूँ और बना रही हूँ ऑमलेट। डॉक्टर ने मुझे डेली दो अंडे बोले हैं खाने के लिए उबले, लेकिन मेरे से खाया नहीं जाता, उल्टी आ जाती है, इसलिए मैं ऑमलेट बना के खा लेती हूँ। लेकिन मेरा यहाँ पे ऑमलेट टूट गया तो मैंने सोचा चल कोई बात नहीं। तो मैं शाम को हमेशा जो मेरा स्नैक्स होता है वो भी चेंज रहता है, कभी मैं ब्रेड खा लेती हूँ, कभी मैं सैंडविच बना लेती हूँ और कभी नूडल्स खाने का मन करता है तो मैं इपी नूडल्स ही खाती हूँ। अभी बाहर का नूडल्स मैंने एक बार भी अभी नहीं खाया है और बहुत चीज़ें हैं जो मैंने अभी तक pregnancy में अपने आप को रोक के रखा है, नहीं खाया है, क्योंकि डॉक्टर कह रहे थे कि इससे बच्चे की ग्रोथ सही नहीं होती, इसलिए मैंने सोचा कि बेबी के लिए मैं कुछ भी करूँगी। तो मैं अपने रूम में ऊपर अकेली ही रह रही हूँ इन दिनों, तो मम्मी आते हैं बीच बीच में कभी कभी, तो हम लोग का टाइम टेबल बिल्कुल चेंज हो गया है क्योंकि आ, मेरे भूख लगने का समय कभी भी होता है, तो जब मुझे भूख लगता है मैं बना के खा लेती हूँ और मम्मी और आ, आ, kartik का टाइम कुछ और रहता है, तो kartik जब ऑफिस से आते हैं तो मम्मी के साथ चाय पी लेते हैं, मैं पहले ही पी लेती हूँ। तो मैं कभी चाय भी पी लेती हूँ, कभी कॉफ़ी भी पी लेती हूँ और कभी मैं दूध भी ले लेती हूँ। वैसे देखा जाए तो चाय कॉफ़ी मैं एक ही बार लेती हूँ, अगर मैं मॉर्निंग में ले लिया तो मैं शाम को नहीं लेती हूँ।
छोटी सी आशा। हम आज बना रहे हैं चिकन करी। तो यहाँ पे हम चिकन करी बना रहे हैं, चिकन करी।
तो डॉक्टर ने मुझे 100 ग्राम चिकन डेली खाने के लिए बोला है, जो इम्पॉसिबल है, मैं खा ही नहीं पा रही हूँ इन दिनों, मेरे को उल्टी आ जाती है। और फर्स्ट टाइम आज चिकन कुक हो रहा है, तो मैं प्याज को भून रही हूँ और थोड़ा सा घी बटर डाल के और उसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट मैं भून रही हूँ, तीनों को इकट्ठा भून कर। और चिकन में मैंने सारे मसालों को मिक्स करके रख दिया था एक घंटे के लिए, नमक, हल्दी, काली मिर्च, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, गरम मसाला, चिकन मसाला और थोड़ा सा दही हल्का सा डाल के, क्योंकि मुझे इन दिनों मसाले अच्छे नहीं लग रहे हैं। और फिर मैं इसको प्याज और लहसुन अदरक के पेस्ट में अच्छे से मैं इसको मिक्स कर देती हूँ। मैं तो ऐसे इजी तरीका बनाती हूँ, पता नहीं आप लोग कैसे बनाते हैं। तो क्योंकि चिकन चिकन में बहुत प्रोटीन होता है और डॉक्टर ने जैसे बोला कि डेली खाना है तो डेली इम्पॉसिबल हो जाता है। तो चिकन के साथ मैंने यहाँ पे जीरा राइस बनाया है। राइस को मैंने घी में और जीरा में तड़का लगाया और धनिया पत्ती डाल दिया मैंने दोनों में। तो ये मेरा इजी डिनर बन गया, क्योंकि ज़्यादा देर तक खड़े रह के खाना बनाने से मेरे पैर में सूजन आ जा रहा है। लेकिन हमारे घर में वेजिटेरियन खाना नीचे बनता है और नॉन वेज ऊपर बनता है, क्योंकि हमारे घर में नॉन वेज सिर्फ मैं और kartik ही खाते हैं। तो खाना ऊपर ही बनता है। और वैसे भी ज़्यादातर अब खाना जो मुझे पसंद है मैं खुद ही कुक करके बना लेती हूँ, क्योंकि मम्मी का थोड़ा सा अलग स्टाइल होता है। मम्मी पंजाब का खाना बनाते हैं और मैं हर जगह का खाना बना लेती हूँ जो मुझे पसंद है। जैसे नॉन वेज भी बना लेती हूँ, वेज भी बना लेती हूँ। तो मम्मी को इतना टाइम नहीं मिलता है, लेकिन जब भी मिलता है तो मम्मी भी कुक कर देते हैं, लेकिन नॉन वेज मैं ही कुक करती हूँ। pregnancy से पहले चिकन मेरा फेवरेट डिश था, लेकिन इन दिनों में चिकन को देख के उल्टी आती है। तो आप भी कमेंट करके बताना कि जो लोग pregnant है या pregnancy से निकल चुके हैं तो आपको भी ऐसा ही होता था क्या कि कई बार फेवरेट चीज़ें भी मतलब इतनी गंदी लगती है और मतलब इतनी मतलब क्या बोलूँ मैं, इरिटेटिंग लगती है। तो ये बहुत अजीब सी बात मेरे साथ हो रही है। तो यहाँ पे हमारा खाना लग चुका है। तो काफ़ी चीज़ें हैं जो pregnancy में मुझे पसंद नहीं आ रही है, खाने पीने की चीज़ें, जैसे सैलेड में मुझे कच्चा प्याज बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा, जबकि जो मेरा फेवरेट होता था। तो यहाँ पे चिकन मैंने लगा दिया है खाने में, और चावल है, सैलेड है और चपाती है। तो kartik के साथ हम अपना डिनर कर रहे हैं और kartik से मैं पूछ रही थी कि कैसा बना है, तो kartik कह रहा है कि अच्छा बना है, क्योंकि kartik को खुश करना बड़ा मुश्किल होता है। तो खाने के बाद kartik मेरी हेल्प करते हैं और बर्तन kartik धो लेते हैं। स्क्रैच पड़ जाएगा।
अच्छा। ले। ले। ले।
ये बर्तन धो ले, सच में पड़ जाएगा स्क्रैच। ये देखो बेबी के आने की खुशी में डैडी टू भी कैसे खुश हो रहे हैं। तो सुबह में और दिन में मैं बर्तन धो लेती हूँ, लेकिन रात को kartik मुझे बर्तन नहीं धोने देते हैं, कहते कि मैं धोऊंगा तुझे ठंड लग जाएगी। तो खाने के बाद मैं 20 मिनट सैर करती हूँ। पहले तो कभी-कभी बाहर चले जाते थे या छत पर भी चले जाते थे, लेकिन अब इन दिनों बाहर नहीं निकलने देते हैं मुझे, और सीढ़ियों पे चढ़ना भी मना है, तो मैं काफ़ी बोर हो जाती हूँ। लेकिन क्या करें, डॉक्टर ने बोला है सैर करने के लिए, इसलिए करती हूँ। और सैर करने के बाद मैं अपना स्किन केयर करती हूँ। तो मैं यहाँ पे अपना फेस वॉश करने के बाद सेटाफिल का मॉइस्चराइज़र लगा रही हूँ, क्योंकि डॉक्टर ने बोला कि pregnancy में स्किन केयर करना बहुत ज़रूरी है। pregnancy में ना स्किन फटने लगती है, ड्राई होने लगती है, तो अगर हम केयर नहीं करेंगे तो आगे जाके मुश्किल हो सकती है। तो गले पे और फेस पे और हाथ पे मैं वैसलीन लगा लेती हूँ, और बेबी बम्प पे भी कोकोनट ऑयल या बायो ऑयल लगाना बहुत ज़रूरी है, तो ये भी मैं अप्लाई कर लेती हूँ। और उसके बाद kartik मुझे मेडिसिन दे देते हैं और मेडिसिन के बाद मैं सोने चली जाती हूँ। तो सोने में भी बहुत तकलीफ़ होती है क्योंकि डॉक्टर ने लेफ़्ट या राइट साइड में ही बोला है सोने के लिए, सीधे नहीं सोना है, स्ट्रेट नहीं सोना है। तो 5th month second trimester मेरा ठीक चल रहा है, बस थोड़ा सा पैर में सूजन, सोने की दिक्कत, ये सब तो होती रहती है, लेकिन फिर भी मैं एक्टिव महसूस कर पा रही हूँ अपने आप को। और क्योंकि एक्टिव होना ज़रूरी भी है तो आ, लेकिन कभी-कभी मुझे चक्कर आ जाते हैं, कभी-कभी हेडेक हो जाता है। ज़्यादातर मतलब मैं एक्टिव रहती हूँ, आप देख ही सकते हो। तो सोने की बारी आई क्योंकि kartik मेरा बहुत ख्याल रखते हैं तो और प्यार करते हैं, तो जिसकी वजह से मैं एक्टिव रह पाती हूँ। तो गाइज़ ये तो थी आज की वीडियो, बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलेंगे। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Bye bye, take care.